पात पहला कोलोसियां दे नाम संद्पॉलूस तापतर उसदा एक बाप नौ तो चौदा आय तक इसलिए जिस दिन तो असी ये सुनेया है असी लगातार तुहादे लेई प्रात्ना करनो अते एह मंगनो नहीं हटे कि तुसी सब तरह दी रुखानी दनाई अते समझ विच उस दी इच्छा पूरी तरह जान लवो ताजो तुसी हर पले कम विच सफल होन अधे खुदा दे ग्यान विच वदन दे नाल नाल हर गल विच उसनु खुश करन ले प्रबू दे योग जीवन बिताओ तुसी खुदा दी महिमावान शक्ती तो बल पाके हर तरह नाल मजबूत हो जावो अधे सब कुछ तीरज नाल सहन लई ते यार रहो खुदा बापनु खुशी नाल तनवाद दिन्दे होए जिसने सानु चानन दे राज विच संता दी विरासर दे हिस्सेदार होन लई योग बनाया अधे बुलाया है उसने सानु हनेर दी शक्तियां तो मुक्त करा के अपने प्यारे बेटे दी राज विच लैंदा है जिस दे वसीले सानु उस दे लहु नाल मुक्ती अर्थाद पापा दी माफी बिल दी है प्रबु दी बानी खुदा दा शुकर होए संथ लूका दी अंजील उज़ा पांज बाप एक कायतो लैके ग्याराय तक जो दो लोग खुदा दे बचन नों सुनन लई ये शुदे आले दुआले किरे होए सान ता ओ गने स्रेथ दी चील्दे कंडे ते खड़ा सी उसने चील्दे किनारे दो किष्टियां विखियां पर मश्यारे ओना विचो निकल के अपने जालानू तो रही सन ओ ओना विचो एक किष्टी विच चड़ गया जो शमान दी सी अथे उसनू आख्या कि ओ किष्टी नू कंडे तो थोड़ा दूर कर ले फिर ओ बैठ गया अधे किष्टी विचो लोकानू सिखोन लगगा जदो उसने उपदेश दे लिया ता शमान नू केहा किष्टी नू डूंगे पाणी विच लै चलो अधे मश्यां फड़न ली अपने जाल सुटो शमान ने उतर दिता प्रभू असी तरा आत पर मेहनत कीत पर कुझ ना फड़िया पर तो हाड़े केहन ते मैं जाल सुट दा हाँ जदो उना ने इंच किता ता उना ने वड़ी गिंती विच ए निया मच्छें के एर लईया कि उना दे जाल तुटन लगे तो उना ने दुजी किष्टी विच ले आपने साथियानू इशारा किता प मेरे कोल दूर चले जाओ प्रभू क्योंकि मैं एक पापी मनुखां क्योंकि एनिया सारे मच्छें नू फड़न नाल वो दंग रह गया सी अते उजे सारे साती भी एही हाल सी जबदी दे पुतर यकोब अते यहुना दा जो शमान दे पाई वाल सन येशुने शमान नू केह डरो नहीं हुन तो तुसी मनुखा दे मश्यारे बनोगे जदो ओना ने अपनिया किष्टियां कंडे ते लैयान दिया ता ओ साब कुछ त्या के ओसे पिशे हो तुरे प्रभूदी अंजील तेरी महमा होवे ऐ मसीह हुआ है